अलो दोस्तों वो वीडियो थोड़ा सा कट गया है एक ही वीडियो है आपन उसी की कंटिनुएशन में है वो थोड़ा सा वीडियो कट गया है तो मैंने उसको छोटे से साथवे मिनिट का पाट है उसी में रहने दिया उसी के कंटिनुएशन में है न वो एक ही वीडियो है एक अब देखिए, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ, राजिस्तान की पर्मुखवनस्पती की, ठीक है, तो पर्मुखवनस्पती में सबसे पहले, next heading डालिए, राजिस्तान की पर्मुखवनस्पती, ठीक है, अपना राजिस्तान की पर्मुखवनस्पती, अब heading डालिए, राजि खेर का विग्यानिक नाम क्या है अकेशिया केपू या फिर अकेशिया कटेचू क्या नाम है यह आप से पूछा जाता है खेर का विग्यानिक नाम क्या मिलता है तो इसका नाम मिलता है अकेशिया केपू या फिर कहीं जगे आपको अकेशिया कटेचू भी नाम मिलता है ठीक ह अब बाद आती है खेर का काम क्या है खेर की खेर एक वरस्पती है खेर की जो चाल होती है जो उसका उपर का सरफेस होती है उससे एक जंजाती पाई जाती है राजिस्तान में कथोडी जंजाती के नाम है कथोडी जंजाती और उस कथोड़ी जंजाती का काम क्या रहती है वो उसको हांडी पद्दती द्वारा कथा बनाती कथा क्या काम आता है पान वगेरा जो बनता है उसके अंदर अपना कथा काम आता है तो कथा किस से बनाया जाता है इस खेर से बनाती है खेर की चाल से कथोरी जन जाती हांडी पद्दती दुआरा कौन से पद्दती हांडी पद्दती दुआरा क्या बनाती है कथा बनाती है क्योंशन है बहुत बार यह पूछया जा चुका है ठीक है यह बात हो गई अपनी खेर की तो लिख लीजिए नेक्स लिखिए अपना सेकंड नमबर है पलास या फिर इसका एक नाम और मिलता है अपन को धाक क्या नाम है यह देने हैं पलास और ढाक तो लिखे आधे पलास या ढाक इसका वज्यांनिक नाम आपसे पूछे जाते हैं तो इसका वज्यांनीक नाम ब्यूटिया मोनोस्पर्मा इसका ब्यूटिया मोनोस्पर्मा अब इसका एक नाम और मिलता है इसको बोलते हैं जंगल की आग जंगल की आग या इंगलिस में बोला जाता है इसको फ्लेम आफ फ्लेम ऑफ फ्रस्ट अब ऐसा क्यूं बोला जाता पलास और धाग एक परकार का फूल लगता है इस तरीके से और यहां पे इस तरीके से पीली-पीली कलर की जली-दार कुछ टाइल में इस तरीके से पतली पतली जिलियां बनी रहती है और ये इस तरीके का अपना पौधा रहता है ठीक है अब ये जब पीली पीली जिलियां जब हावा बहती है तो ये क्या अगरती है इस तरीके से बहुत सारे हजारों संख्या में लगी रहती है तो दूर से देखते हैं तो ऐसा लगता है कि जंगल में कोई आग लगी हुए, पीली गलर की होती है, तो ऐसा लगता है कि ये जंगल में कोई आग लगी हुए, तो इसको क्या बोलते हैं, जंगल की आज समझ में आये, क्यों बोलते हैं, ठीक है, अब फिर आता है सरवाधिक पलास के वन मतलब यह जो पेड़ मिलता है यह जो सरवाधिक पलास के पलास वन कहां पर मिलेंगे आपको राज सम्मन्द में कौन से जिले में मिलते हैं राज सम्मन्द में समझ में आया ठीक है यह बात होई अपने पलास तीसा लिखिए तेंदू तेंदू का पत्ता देखा होगा अगर आपने कभी देखा हो तेंदू इसका वेगनिक नाम क्या मिलेगा आपको बीसो पाइरस मेलेनो जाइलोन बीसो पाइरस मेलेनो जाइलोन तो लिखिए ठीक है यह बात होई अब बात करते हैं तेंदू की जो पत्ती होती है तेंदू का पेड़ है उसका पत्ता नाम क्या मिलता है आपसे पूछा जाता है इसका जो पत्ता नाम है तेंदू की पत्ती का स्थानिय नाम क्या है तिम्रू क्या नाम है तिम्रू इसका स्थानिय नाम है ठीक है फिर मैं बात करूं तेंदी की पत्ती अब बात आती है इसका उपियोग कहा होता है इसका कहां यूजेज है अब आप मैं बताता हूँ तेंदू का पत्ती का उपियोग कहा होता है आपने बीडी पी होगी पी नहीं मतलब देखी थो होगी पीना भी नहीं चाहिए मैं मजाक में बात कर रहा हूँ आपकी जो बीडी आपने कभी भी देखी होगी जो अपने गाउं में बूढे वगरा जो लोग पीते हैं गाउं वगरा में या फिसेर में भी पीते हैं लोग तो उसके जो पत्ता यूज होता है उसके अंदर वो कौन सा पत्ता यूज है तेंदू का वो पत्ता यूज होता है तो समझ में आया कहा यूज होता है तो बीड़ी उध्योग में किया जाता है ठीक है तेंदू की पत्ती का प्रयोग बीड़ी उध्योग में किया जाता है यह बात होई किसकी बीड़ी उध्योग में अब बात आते हैं सरवादिक यह जो तेंदू के व्रक्स हैं कहां पाई जाते हैं सबसे ज़्यादा पाई जाते हैं उदैपूर उदैपूर के बाद मिलते हैं अपनको चित्तौरगड फिर कोटा में पाई जाते हैं इस तरीके, तो लिखिए, तेंदू, व्रक्स, सर्वाधिक, उदैपुर, उदैपुर, चिताडगड, और कोटा में पाई जाते हैं, ठीक है, फिर आता है, बीडी उध्यो, बीडी उध्यो के लिए कौन सी जगह पर से उध्यो है, तो दोस्तों, बीडी उध्यो के लिए प्रसिद्ध अपना अजमेर, अजमेर के बाद अपना है भीलवाडा, और भीलवाडा के बाद है अपना ब्यावर, ब्यावर है, आप अजमेर से जोदुपूर की तरफ चलते हो, तो एक जगह आती है बर, बर दर्रा आपने देखा होगा, पढ़ा तो लिखिए, बीडी उध्योग के लिए अजमेर, भीलवाडा और क्या परसिद्ध है, ब्यावर परसिद्ध है ठीक है, यह बात हुई अपने इसकी, अब बात करूँ, तेंदू का जो व्रक्स है, तेंदू के व्रक्स का जो राष्ट्री करन है, इसका नेस्टेलाइजेशन कब हुआ, राष्ट्री करन, तो इसके तेंदू के व्रक्स का राष्ट्री करन हुआ, राष्ट्री करन हुआ राष्ट्रिय करन किया गया ठीक है तो यह बात होगी अपने तेंदू के बारे में तेंदू लिख लिया ठीक है लिख लीजिए एक दोस्तों कैसे दिखते हैं पौधे वगरा यह आप चाहे तो नेट पे जाके एक वाद देख सकते हैं तेंदू आप लिख जीज़त तेंदू का वरक्स महुआ पलास कैसे होते हैं आप देख भी सकते हैं इनकी इमेजिस बहुत मसारी मिल जाएगी आपको अब अपन होना भी होगा काफी काफी फेमस है अभी बताता हूं क्यों फेमस है इसका वेग्यानिक नाम मिलता है दोस्तों मदूक मदूका लोंगो फोलिया क्या मदूका लोंगो फोलिया या फे लोंगी फोलिया ठीक है तो लिखिए मदूका लोंगो फोलिया या फिर लोंगी फोलिया ठीक है अब देखिए अब इसका बात करता हूँ कि महुआ कैसे फेमस है क्या है जो राजिस्तान में आभीवासी जनजातिया होती है वो क्या करती है महुआ पर एक परकार का फूल लगता है पुस्प लगता है उस पुस्प का परयोग क्या किया जाता है देसी सराब जो अपने देखे होंगे देसी सराब जो देसी ठर्रा टाइप आपन बोलते है वो जो देसी सराब बनाई जाती है वो किससे बनाई जाती है दोस्तों महुआ का जो पुस्प होता है उससे बनाए जाती आदिवासिया जो जन जाती है वो महुआ का पुस्प से क्या काम लेती है देसी सराब बनाने में परयोग करती है और इस देसी सराब को स्तानिय भासा में क्या बोला जाता है मोकडी, क्या कहा जाता है मोकडी, तो आपसे क्यूशन पूछा जा सकता है मोकडी क्या है, तो बता सकते हैं मोकडी, आदिवासी जंजातियों मववा की पुस्व का प्रयोग कर देसी सराब बनाती है, उसे क्या इस्तानी अबासा में क्या बोला जाता है, मोकडी कहा जाता है, ठीक है, तो लिखिए, समझ में आया, राजिस्तान में आदिवासी जनजातियां महुआ के पुस्प का पुस्प का, पुस्प का परियोग कर, देशी सराब बना, उसके फूल का उपियोग किया जाता है, जिसे, स्थानिय भासा में क्या बोलते हैं, मोकडी, क्या कहते हैं, मोकडी कहा, मोकडी कहा जाता है, अंडरलाइन कर लिजे, मोकडी को, इंपोर्टेंट है न, मोकडी, समझ में आगया है, मोकडी क्या आता है, ठीक है, अब बात करता हूँ, जो यह आदिवासी जनजातियां महुआ के पुस्प का परियोग कर ये, पुस्प का परियोग कर ये, मोकडी बनाती है, इसका जो परियोग है, टोटम पर्था में भी किया जाता है, मतलब टोटम पर्था का मतलब होता है, एक तो सराब में करती है, बनाने में, टोटम का मतलब होता है, किसी को जिसे मालीजी अपर बोलते हैं, अपनी गाम वगएरा में आपने देखा होगा राजिस्तान में, या जो भी राजिस्तान के लोग हैं, वो जानते हो कि टोटका ह हो गया कोई परकार का टोट का वगेरा टाइब की जो चीजें होते उसको बोलता है टोटम परता करने में भी मतले के उसको ले के उसके उपर इंसान के उपर अईसा कुछ उन्की माननीत रहती है ना अब लॉजिक है या नहीं है वो तो मेरे को नहीं पता लेकिन ऐसा कुछ रहता है आप करते हैं ठीक है कि बुले इसको नजर लग गई करके होता है ना ठीक है तो अब लिखिए आदिवासी जन जातियां महुआ के पुस्व के पुस्व के पुस्व का परियोग पुस्व का परियोग तो टोटम पर्था में करते हैं आदिवासी जन जातियां महुआ के पुस्व का परियोग क्याक्स में करते हैं तो ये बात होगी अपनी महुआ की तो लिख लीजिए इसको ठीक है आगे चलते हैं नेक्स्ट लिखिए अपना सेवन घास सेवन घास इंपोर्टन्ट है सेवन घास का वैग्यानिक नाम क्या है लीसी थूरस सीडी कुस क्या नाम है लीसी थूरस सीडी कुस तो लिखिए थोड़ा सा आपको ये सब चीजें मेमराईज रट्टा मारनी पड़ेंगी ठीक है लेकिन आप दो चार बार याद करोगे तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है हो जाएगा लीसी थूरस सीडी कुस ठीक है अब ठीक है लिख लिए अब देखिए सेवन घास जो है ये पस्चीमी राजिस्तान में पाई जाती है मैंने भी आपको बताये थी अब जब मात्रा जादा है तो जब दुधारू पसूश को खाएंगे तो उसके लिए क्या होगा एक पोस्चिन भोजन का काम करती है कौन सी घास सेवन घास क्यूं क्योंकि इसमें प्रोटिन यूखता है तो लिखिए इसमें को सेवन घास पस्चिमी राजिस्थान में पाई जाने वाली सबसे लंबी प्रोटीन यूखत प्रोटीन इंक्लूड़िड घास है जो जो दुधारू पसु है जो मिल्क गिविंग अपने पसु है जानवर है दुधारू पसुओं का पोस्टिक भोजन है कौनसी सेवन घास वैग्यानिक लाम लीसी थूरर सीडी कुस ठीक है यह बात हो गई अपनी सेवन घास की अब बात करते हैं अपन खेजडी की यह भी इंपोर्टन्ट है खेजडी अब सबसे पहले इसका खेजडी का वैग्यानिक नाम आपसे पूछा जाता है तो इसका वैग्यानिक नाम क्या है इसका वैग्यानिक नाम मिलता है प्रासेपिस सिनेरेडिया के नाम है प्रासेपिस सिनेरेडिया लिखिए प्रासेपिस सीने सिनरेडिया सिन रेरिया के नम है? प्रासेपिस सिनरेरिया ठीक है? यह तो बात हो गई इसके वहगैनी की नम की अब इसके कुछ नम और मिलते है इसका पुरानी की नम मतल barrels हảiो पूरानों में इसका नम क्या मिलता है? तो लिखिए इसका पुराणों में नाम मिलता है समी, पुराणिक नाम, इसका पुराणिक नाम क्या मिलता है, समी इसका पुराणिक नाम है, फिर स्थानिय नाम है इसका जाटी, क्या नाम है, जाटी, जाटी या कई बार इसको जाटी भी बोलते हैं, ऐसे लोकल लेंग्वेज में सहितिक नाम, क्या है, सहितिक नाम इसका मिलता है, सीम लोक, क्या नाम मिलता है, सीम लोक, इसका सहितिक नाम मिलता है, इसको तमिल में क्या बोला जाता है, क्या जो खेजडी है, वो बहुत ही फेमस है अपनी राजिस्तान की, तमिल में इसका नाम मिलता है, पे में, क्या नाम मिलता है, पे में, ये क्योशन सब पूछे गए हुआ है न, प्रिवियस में, कंणड में इसका नाम मिला है, बन्नी, ऐसा लगता है, राजिस्तानी नाम होगा बन्नी, लेकिन कंणड का नाम है, इसका है न, कंणड में इसको क्या बोला जाता है, बन्नी, सिंधी में क्या बोलता है, सिंधी में इसको, इसको सिंधी में बोलते है, छोकडो, क्या बोलते है, छोकडो, ठीक है, ये बात हो गई, लिख लीजिए, अराम से, अब इसकी विशेष्था के बारे में पढ़ेंगे, ये जो खेजडी है, दोस्तों, अपना राज्य वरक्स है, न, और इसको राज्य वरक्स का दरजा कब मिला था, 31 अक्टूबर 1983 इसको क्या मिला था, राज्य वरक्स का दरजा मिला था, ठेक है, अब सबसे पहले बात करते हैं, विशेष्था में इंपोर्टेंट है ये खेजडी बहुत, अब देखिए, सबसे पहले बात आते हैं, एक खेजडी है, राजिस्तान में इसको राज्य वरक् में प्रॉबलम ये है, कि यहाँ पर डेजर्टिफिकेशन भढ़ रहा है, that is, मरुस्तली करन जो है, वो लगातार भढ़ रहा है, तो उसको रोकने के लिए क्या किया गया, खेजडा, कौन सा ऑपरेशन चलाए गया, ऑपरेशन खेजडा चलाएगा, ऑपरेशन खेजडा मे पस्चिमी राजिस्तान में मरुस्तली करन को रोकने है तू, कौन सा ऑपरेशन चलाएगा, ऑपरेशन खेजडा, तो आपसे पूछा जा सकता है, what is operation खेजडा, या operation खेजडा क्या है, operation खेजडा, ऑपरेशन खेजडा, चलाएगा, यह बात हुई अपने operation खेजडा की, फिर मैं बात करूँ, इसकी और क्या विशेचता है, जो खेजडी का वरक्ष है, आपने देखा होगा, जब भी अपन जो दसेरा होता है, या फिर जनमास्टमी का जो तोहार होता है, जो पर होता है, उस दिन खेजडी की वरक्ष की पूजा की जाती है, अगर आपने कभी नूटिस किया हो, तो लिखिए, यह बात हो रही है, अपने राजिस्तान के संधर में, सब जगे जगे अपने अपनी माननेता हैं, और राजिस्तान का जो वैसे ही कल्चर इतना बड़ा है, कल्चर, इतियास, जोग्राफी, अपने आप में जो GS है, वो इंडिया जी के GS से भी इसका बड़ा GS रहता है, लेकिन अच्छा है, है ना, राजिस्तान हरिटेज का एक स सुन्सकृती, यहां का कल्चर, यहां की आर्ट, यहां के जितने किले हैं, यहां के लोग, यहां की बोली, यह सब देखने आते हैं, है ना, अब अपन तो अपन क्या है, खुद राजिस्तान में रहते हैं, तो अपन को इतनी कदर नहीं है, लेकिन बहुत ही जबर्दस इति कोछ नियोरा मेंहें राजिस्टान का पताय है कि इंडिया जी में कोछा एक तरफ राजिस्टान आ में सबस्टान में हो तो क्यों सबस्क्राइश दाया अने में हैं चब्रॉट तो की मिक्स कल्चर का समुद्री टट है एक तरफ बरसात ही बरसात है तो एक ऐसा mixed country जहां पे आपको हिंदुस्तान या वर्ल्ड की विस्व की एक ऐसी चीज मेरे को बता जीए जो विस्व में पाई जाती हो और हिंदुस्तान में ना पाई जाती हो लेकिन वही है कि हम उसके इज़त नहीं करते हम हमें अपने देश पे गर्व होना चीए हमें अपने प्रदेश पे गर्व होना चीए कि हम इंडिया के वासी एक ऐसे देश के वासी है जहां पे अलग-लग बूलिया चेंज होती रहती है राजिस्तान की बात करूं तो आप आठ कोस चलते हो तो बूली चेंज हो जाती है है तो ये बाते हैं कई चीज़े हैं अपन पढ़ रहे हैं तो आई होप इन चीज़ों को आप अपलाई करोगे अपने जीवन में ठीक है तो लिखिए खेजडी के व्रक्स की पूजा दस हैरा तथा जन्मास्टमी के परो की जाती है ये बात हुई अब देखिए भारत का अब मैं बात कर रहा हूँ जो भारत का सबसे पहला परियावरर रसंडरक्षन आंधोलन हुआ था चिपको आंदोलन, तो चिपको आंदोलन का जो आदर्स है, वो कौन सा माना जाता है, खेजडी आंदोलन को माना जाता है, तो लिखिए, खेजडी आंदोलन कौन सा था, जो जोधपुर के जो पास है, गाव 333 लोगों ने, विश्टोई समाज के लोगों ने, अमरिता विश् था इस खेजडी क्रक्स के लिए है ना अभी अपन जो पढ़ेंगे विश्णों वी समाज वगरा पढ़ेंगे देवी देवताओं में जामभोजी करके तो वहां भी यह चीजें आपको मैं बताऊंगा ठीक है तो लिखिए भारत के पहले परियावरन संड्रक्षन आंदूलन कादर्स खेजडी जो भारत का पहला परियावर अंदूलन हुआ था चिपको अंदूलन वो किससे प्रभावित था किसका आदर्स क्या था खेजडी अंदूलन था जो मैंने भी आपको बताया विश्णोई जी वाला अना अम्बलता विश्णोई वाला फिर लिखिए इसका जो राज्य वरक्स का दरजा का मिला लिखिए खेजडी वरक्स को 31 अक्तूबर 1983 को राज्य वरक्स का दरजा दिया गया दरजा दिया गया तो लिख लीजी आप इतना चिक है आगे चलते हैं अपन अब लास्ट पॉइंट है अपना विश्ष्टा में खेजडी के लिए वो यह है कि जो खेजडी का जो वरक्स है इसे क्या कहा जाता है राजिस्तान का गौरव कहा जाता है क्या कहा जाता है राजिस्तान का गौरव कहा जाता है तो लिखिए खेजडी वरक्स को राजिस्तान का गौरव या क्या कहा जाता है कल्प वरक्स क्या कहा जाता है यह बात होगी दोस्तों अपने खेजडी की अब लिखिए अपना रोहीडा रोहीडा टेक है वेग्यानिक नाम है इसका टेकुमेला एंडूलेटा टेकुमेला एंडूलेटा तो लिखिए टेकुमेला एंडूलेटा ठेक है यह हो गया इसका वेग्यानिक नाम अब बात करता हूँ रोहीडा जो वरक्स है रोहिडा को रेगिस्तान का क्या कहा जाता है सागवान कहा जाता है मरू सोभा कहा जाता है मरू टीका कहा जाता है किसको कहा जाता है रोहिडा जो वरक्स है अपना रागिस रेगिस्तान का सागवान मरू सोभा मरू टीका तो लिखिए रोही रोहिडे को रेगिस्तान का सागवान मरुशोभा मरुटी का कहा जाता है यह बात हो गई रोहिडे की अब मैं बात करूँ रोहिडे का जो वरस है रोहिडा का जो पुस्प है इसको राज्य पुस्प का दर्जा है तो अगर मैं बात करूँ राज्य वक्स का दर्जा की साई खेजडी को अगर पुस्प की बात करूँ 1983 को ही इसको दर्जा दिया गया तो लिखिए 31 अक्टूबर 1983 को 1983 को रोहीडा के पुस्प को राज्य पुस्प का दर्जा दिया गया यह बात हो गई पुस्प की अब बात आती है जो रोहीडा का जो व्रक्स है इसके लिए क्या है एक जानवर है जर्विल जर्विल जो जानवर है यह क्या करता है जड़ों को खराब करने के ज़से रोहीडा का व्रक्स है वो खतम हो जाता है तो जर्वील क्या है जर्वील एक प्रकार का रेगिस्तानी चू है जो उसके लिए काफी हनीकारक है उसकी ये जड़ों को कुतर देता है और ये क्या हो जाता है अब रक्स खतम हो जाता है मर जाता है तो लिखिए रोहीडे के व्रक्स के लिए ये क्योशन पूछा जा सकता है के लिए सरवादी खानी कारक जर्विल जर्विल के ब्रैकेट में लिख लीजिए रेगिस्तानी चुहा होता है तो ये बात होगी अपने रोहीडे की ठीक है तो ये अपना हो गया है अपना रोहीडा अब बात आती है एक पॉइंट है आपने सुना होगा एक अर्जून का वरक्स होता है तो अर्जून का वरक्स जो सबसे सरवादी कपन को मिलता है वो का मिलता है जहलावार में अब अरजुन के वरक्स की क्या विशेशता है आपने देखा अरजुन का एक वरक्स होता है उस पे क्या होता है आपने सुना भी होगा अरजुन के जो पेड़ होता है उसकी जो चाल होती है जो BP, high BP, जिनके भी heart की या बिमारियां होती है, उसकी चाल बड़ी important part play करती हूँ, अगर आपको जानकारी के लिए मैं बता दूँ, उसकी चाल को अगर आप piece के powder के form में लेते हो, तो किसी भी किसी BP की, कैलस्ट्रॉल की जो बिमारियां होती है, वो जड़ से खतम हो जाती है अरजुन के चाल को powder, और इस अरजुन के वरक्स पे एक tusser की खेती भी की जाती, tusser की खेती का मतलब होता है, जो अपना जो मकमल बनाने का जो process होती है, उसे बोलते हैं, टusser की खेती है, तो एक मकमल का कीड़ा छोड़ देते हैं, उस पेड़ पे और यह उसको करता है, तो लिख लिजिए इस पॉइंट को राजिस्तान में अर्जुन ठीक है अर्जुन के यह अलग है इस से इंडिपेंडेंट है व्रक्स सरवाधिक जालावाड में अर्जुन के ब्रैकेट में लिख लिजिए टसर खेती ठीक है और टसर खेती मतलब मखमल मखमल की खेती तो समझ जाएंगे आप है ना हिंड मिल जाएगा कि अपनने क्या बात की थी ठीक है तो दोस्तों अपनने अब कंप्लीट कर लिया है यह जो पर्मुक वनस्पति है राजिस्तान के अपनने फॉरेस्ट और जो नैचुरल हैबिटेशन वाला जो टॉपिक है वो कवर कर लिया है तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आ रहे होंगे अपन एक एक करके एक टॉपिक कंप्लीट करते जा रहे हैं और दीरे दीरे करके अपन इजिली सलेबस को कवर कर लेंगे टाइम पे तो आई होप दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजे वीडियो को और सबसे इंपोर्टन तिंग जितना होशे के वीडियो को शेर कीजे जितनी भी आपके गुरुप से हैं फ्रेंट से सब में शेर कर दीजे ताकि सारे के सारे स्टूडेंट सीरीज का घर बैटे बेनिफिट उठा सके थैंक्यू फर वाचिंग आर वीडियो